राधे राधे। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। माता लक्ष्मी की कृपा आप सभी लोगों पर सदा सर्वदा बनी रहे। आज मैं आप लोगों को वैभव लक्ष्मी माता की कथा सुनाने जा रही हूँ। बड़े ही श्रद्धा और विश्वास के साथ इस कथा का श्रवण करें। कथा को सुनने से पहले आप अपने हाथ में हाँ, दाहिने हाथ की गदेली में फूल, चावल और थोड़ा सा जल अवश्य रख लें। जब इस पूरे कथा को सुन लें तो उस अक्षत फूल को भगवान के सामने समर्पित कर दें। हे गज लक्ष्मी माँ, आप जैसे शीला पर प्रसन्न हुई वैसे ही हम सब पर प्रसन्न हो और हम सबकी मनोकामनाओं की पूर्ति करें। श्री अधिलक्ष्मी माँ, आप जैसे शीला पर प्रसन्न हुई वैसे ही हम सब पर प्रसन्न हो और हम सबकी मनोकामनाओं की पूर्ति करें। श्री विजय लक्ष्मी माँ, आप जैसे शीला पर प्रसन्न हुई वैसे ही हम सब पर प्रसन्न हो और हम सबकी मनोकामनाओं की पूर्ति करें। हे ऐश्वर्य लक्ष्मी माँ, आप जैसे शीला पर प्रसन्न हुई वैसे ही हम सब पर प्रसन्न हो और हम सबकी मनोकामनाओं की पूर्ति करें। हे वीर लक्ष्मी माँ, आप जैसे शीला पर प्रसन्न हुई वैसे ही हम सब पर प्रसन्न हो और हम सबकी मनोकामनाओं की पूर्ति करें। हे धान्य लक्ष्मी माँ, आप जैसे शीला पर प्रसन्न हुई वैसे ही हम सब पर प्रसन्न हो और हम सबकी मनोकामनाओं की पूर्ति करें। हे संतान लक्ष्मी माँ, आप जैसे शीला पर प्रसन्न हुई वैसे ही हम सब पर प्रसन्न हो और हम सबकी मनोकामनाओं की पूर्ति करें। वैभव लक्ष्मी व्रत कथा। एक बड़ा शहर था। इस शहर में लाखों लोग रहते थे। पहले के जमाने के लोग साथ साथ रहते थे और एक दूसरे के काम आते थे, पर नए जमाने के लोगों का स्वरूप ही अलग सा है। सब अपने अपने काम में रत रहते हैं, किसी को भी किसी की भी परवाह नहीं रहती है। घर के सदस्यों को भी एक दूसरे की परवाह नहीं होती है। भजन कीर्तन, भक्ति भाव, दया मया, परोपकार जैसे संस्कार कम हो गए हैं। शहर में बुराइयां बढ़ गईं। शराब, जुआ, रेस, व्यभिचारी, चोरी, डकैती वगैरह बहुत ही से गुनाह शहर में होते थे। कहावत है कि हजारों निराशा में एक अमर आशा छिपी होती है। इसी तरह इतनी सारी बुराइयों के बावजूद शहर में कुछ अच्छे लोग भी रहते थे।
ऐसे अच्छे लोगों में शीला और उसके पति की गृहस्थी मानी जाती थी। शीला धार्मिक और संतोषी थी, पति भी विवेकी और सुशील था। शीला और उसका पति ईमानदारी से जीते थे। वे किसी की न बुराई करते थे और प्रभु के भजन में अपने समय को व्यतीत किया करते थे। उनकी गृहस्थी आदर्श गृहस्थी कहलाती थी और शहर के लोग उनकी गृहस्थी की सराहना करते थे। शीला की गृहस्थी इसी तरह खुशी खुशी चल रही थी, पर कहा जाता है कि कर्म की गति कर्म ही जाने, विधाता के लिखे लेख को कोई नहीं समझ सकता है। इंसान का नसीब पल भर में राजा को रंक बना देता है और रंक को राजा। शीला के पति के पिछले जन्म के कर्म को भोगने को अभी बाकी रह गए थे, तो वे बुरे लोगों के संगत में पड़ गए और जल्द से जल्द करोड़पति होने के ख्वाब देखने लगे। इसलिए वह गलत रास्ते पर चल दिए और करोड़पति की जगह रोडपति बन गए, यानी रास्ते पर भटकते भिखारी जैसी उनकी हालत हो गई थी। शहर में शराब, जुआ, रेस, चरस, गांजा वगैरह आदतें लोगों के अंदर तो रहती ही हैं। शीला का पति भी उसी में फंस गया। दोस्तों के साथ उसे भी शराब की आदत हो गई। जल्द से जल्द पैसा वाला बनने की लालच में दोस्तों के साथ रेस और जुआ भी खेलने लगा। इस तरह बचाई हुई धनराशि, पत्नी के गहने, सब कुछ रेस और जुए में गंवा दिया था। इसी तरह एक वक्त ऐसा भी था कि सुशील पत्नी शीला के साथ मजे में रहता था, प्रभु भजन से सुख शांति से वक्त व्यतीत करता था। उसकी बजाय घर में दरिद्रता और भूखमरी फैल गई। सुख से खाने के बजाय दो वक्त भोजन के लाले पड़ गए। शीला को रोज पति की गालियां खाने का वक्त आ गया था। शीला सुशील और संस्कारी स्त्री थी। उसे पति के बर्ताव से बहुत दुख होता था, किंतु वह भगवान का भरोसा करके बड़ा दिल रख करके दुख को सहने लगी। कहा जाता है कि सुख के पीछे दुख होता है और दुख के पीछे सुख आता है, इसलिए दुख के बाद सुख आएगा, ऐसा श्रद्धा के साथ शीला प्रभु भक्ति में लीन रहने लगी। इस तरह शीला असह्य दुख सहते सहते प्रभु की भक्ति में वक्त बिताने लगी। अचानक एक दिन दोपहर में उसके द्वार पर किसी ने दस्तक दी। शीला सोच में पड़ गई कि मुझ जैसे गरीब के घर में इस वक्त कौन आया है, फिर भी द्वार पर आए हुए अतिथि का आदर करना चाहिए।
ऐसा आर्य धर्म के संस्कार वाली शीला ने खड़े होकर द्वार को खोला। देखा तो सामने एक माँ जी खड़ी थी। वे बड़ी उम्र की लगती थीं, किंतु उनके चेहरे पर अलौकिक तेज निखर रहा था। उनकी आंखों में मानो अमृत बह रहा था। उनका भव्य चेहरा देखकर करुणा और प्यार से छलक रहा था उनका चेहरा। उनकी ओर शीला देखती ही रह गई। उनको देखते ही शीला के मन में अपार शक्ति आ गई और मन में शांति छा गई। वैसे शीला इस माँ जी को पहचानती न थी, फिर भी उनको देखकर शीला के रोम रोम आनंद भर उठा। शीला माँ जी को आदर के साथ घर में ले आई। घर में बिठाने के लिए कुछ भी नहीं था, अतः शीला ने सकुचाकर एक फटी हुई चादर पर उनको बिठाया। माँ जी ने कहा, क्यों शीला, मुझे पहचाना नहीं? शीला ने सकुचाकर कहा, माँ आपको देखते ही बहुत खुशी हो रही है, बहुत शांति हो रही है। ऐसा लगता है कि मैंने बहुत दिनों से जिसे ढूंढ रही थी वह आप ही हैं, पर मैं आपको पहचान नहीं पाई। माँ जी हंसी और हंसकर कही, क्यों भूल गई? हर शुक्रवार को लक्ष्मी जी के मंदिर में भजन कीर्तन होते हैं, तब मैं भी वहीं आती हूँ। वहाँ हर शुक्रवार को हम मिलते हैं। पति गलत रास्ते पर चला गया है, तब से शीला बहुत दुखी हो गई थी और दुख की मारी वह लक्ष्मी जी के मंदिर में भी नहीं जाती थी। बाहर के लोगों के साथ नजर मिलाने में भी उसे शर्म आने लगी थी। उसने याददाश्त पर जोर दिया और बोली, माँ जी याद नहीं आ रहा है। तभी माँ जी ने कहा, तू लक्ष्मी जी के मंदिर में कितने मधुर भजन गाती थी, अभी तो दिखाई नहीं देती, इसलिए मुझे हुआ कि क्यों न मैं ही मिल आती हूँ तुमसे, कहीं तुम बीमार तो नहीं हो, ऐसा सोचकर मैं तुमसे मिलने चली आई हूँ। माँ जी के अति प्रेम भरे शब्दों से शीला का हृदय पिघल गया। उसकी आंखों में आंसू आ गए। माँ जी के सामने वह बिलख बिलख कर रोने लगी। यह देखकर माँ जी शीला के नजदीक सरकी और उसकी सशक्ति पीठ पर प्यार भरा हाथ फेरकर सांत्वना देने लगी। माँ जी ने कहा, बेटी, सुख और दुख तो धूप और छांव जैसे होते हैं। सुख के पीछे दुख आता है और दुख के पीछे सुख आता है। धैर्य रखो बेटी, और तुझे क्या परेशानी है? तेरे दुख की बात मुझे सुना, तेरा मन भी हल्का हो जाएगा और तेरे दुख का कोई उपाय भी मिल जाएगा। माँ जी की बात सुनकर शीला के मन को बड़ी शांति मिली। उसने माँ जी को कहा, माँ, मेरी गृहस्थी में भरपूर सुख और खुशियाँ थीं। मेरे पति भी सुशील थे। भगवान की कृपा से पैसे की कोई कमी नहीं थी। हमें संतोष था। हम शांति से गृहस्थी चलाते, ईश्वर भक्ति में अपना व्यक्त व्यतीत करते थे।
एकाएक हमारा भाग्य हमसे रूठ गया। मेरे पति को बुरे लोगों से दोस्ती हो गई। बुरी दोस्ती की वजह से वह शराब, जुआ, रेस, चरस, गांजा वगैरह खराब आदतों के शिकार हो गए और उन्होंने सब कुछ गंवा दिया और हम रास्ते के भिखारी बन गए। यह सुनकर के माँ जी ने कहा, सुख के पीछे दुख होता है और दुख के पीछे सुख आता ही है। हर इंसान को अपने कर्म भुगतने ही पड़ते हैं, इसलिए तू चिंता मत कर। अब तू कर्म भुगत चुकी है, अब तुम्हारे सुख के दिन अवश्य आएंगे। तू तो माँ लक्ष्मी जी की भक्त है। maa laxmi तो प्रेम और करुणा के अवतार हैं, इसलिए तू धैर्य रख और maa laxmi जी का व्रत कर, इससे सब कुछ ठीक हो जाएगा। maa laxmi जी का व्रत करने की बात सुनकर शीला के चेहरे पर चमक आ गई। उसने पूछा, माँ लक्ष्मी जी का व्रत कैसे किया जाता है, वह मुझे समझाइए, मैं यह व्रत अवश्य करूंगी। माँ जी ने कहा, बेटी, maa laxmi जी का व्रत तो बड़ा ही सीधा साधा व्रत है, किंतु कई लोग यह व्रत गलत तरीके से करते हैं, अतः उनको इस व्रत का पूर्ण फल नहीं मिलता है। और कई लोग कहते हैं कि सोने के गहने की हल्दी कुमकुम से पूजा करो, बस व्रत हो गया, पर ऐसा नहीं है। कोई भी व्रत शास्त्रीय विधि पूर्वक करना चाहिए, तभी उस व्रत का पूर्ण फल मिलता है। यह व्रत शुक्रवार को करना चाहिए। सुबह स्नान करके स्वच्छ वस्त्र पहने और सारा दिन जय माँ लक्ष्मी जय माँ लक्ष्मी का रटन करते रहें। किसी की चुगली नहीं करनी चाहिए। शाम को पूर्व दिशा में मुंह रखें। इसी तरह आसन पर बैठ जाओ। सामने पाटा रखकर उसके ऊपर रुमाल रखो। रुमाल पर चावल का छोटा सा ढेर बनाओ। उस ढेर पर पानी से भरा तांबे का कलश रख देना। कलश पर एक कटोरी रखो। उस कटोरी में एक सोने का गहना रखो। सोने का ना हो तो चांदी का भी चलेगा, चांदी का ना हो तो नगद रुपए भी चलेगा। बाद में घी का दीपक जलाकर धूपबत्ती सुलगा लो। maa laxmi जी का बहुत ही स्वरूप है। maa laxmi जी के श्री यंत्र अति प्रिय है। अतः वैभव लक्ष्मी की पूजन की विधि करते वक्त सर्वप्रथम श्री यंत्र और maa laxmi जी के विविध स्वरूपों को सच्चे दिल से दर्शन करो। श्री यंत्र और लक्ष्मी जी के कोई भी प्रतिमा हो उन्हें भी सामने रखिए, उस पाटे पर रखिए। उसके बाद लक्ष्मी स्तवन का पाठ करो। बाद में कटोरी में रखे हुए गहने या रुपए पर हल्दी कुमकुम चावल चढ़ाकर पूजा करो। लाल रंग का फूल चढ़ाओ maa laxmi की प्रतिमा के ऊपर और श्री यंत्र के ऊपर।
साथ में उस रुपए या गहना जो भी रखा है उसके ऊपर भी लाल रंग का फूल चढ़ाओ। शाम को कोई मीठी चीज बनाकर उसका प्रसाद रखो, ना हो तो शक्कर या गुड़ भी चल सकता है। फिर आरती करके ग्यारह बार सच्चे हृदय से जय माँ लक्ष्मी बोलो। बाद में ग्यारह या इक्कीस शुक्रवार यह व्रत करने का दृढ़ संकल्प माँ के सामने करो। आपकी जो मनोकामना हो वह पूरी करने को माँ लक्ष्मी जी से विनती करो। फिर माँ का प्रसाद बांट दो और थोड़ा प्रसाद अपने लिए रखो। अगर आप में शक्ति हो तो सारा दिन उपवास रखो, सिर्फ प्रसाद खाकर शुक्रवार का व्रत करो। न शक्ति हो तो एक बार शाम को प्रसाद ग्रहण करो। यदि और भी आपके अंदर शक्ति की कमी है तो एक समय में भोजन कर लो। अगर थोड़ी भी शक्ति न हो तो दो बार भोजन कर लो। बाद में कटोरी में रखा गहना या रुपए ले लो। कलश का पानी तुलसी की क्यारी में डाल दो। चावल पक्षियों को डाल दो। इस प्रकार शास्त्रीय विधि अनुसार व्रत करने से उसका फल पूर्ण मिलता है। इस व्रत के प्रभाव से सब प्रकार की विपत्ति दूर हो जाती है और व्यक्ति मालामाल हो जाता है। संतान ना होने पर उसे संतान की प्राप्ति होती है। सौभाग्यवती स्त्री का सौभाग्य अखंड रहता है। कुमारी लड़की को मनोभावन पति मिलता है। शीला यह सुनकर आनंदित हो गई। फिर पूछा, माँ, आपने वैभव लक्ष्मी व्रत की जो शास्त्रीय विधि बताई है वैसे मैं अवश्य करूंगी, किंतु उसके उद्यापन विधि किस तरह करनी चाहिए उसे भी बताने की कृपा करें। माँ जी ने कहा, ग्यारह या इक्कीस जो मन्नत मानी हो उतने शुक्रवार यह वैभव लक्ष्मी व्रत पूरी श्रद्धा और भावना से करनी चाहिए। व्रत के आखिरी शुक्रवार का जो शास्त्रीय विधि के अनुसार उद्यापन विधि करनी चाहिए वह मैं तुझे बताती हूँ। आखिरी शुक्रवार को खीर का नैवेद्य रखो। पूजा विधि हर शुक्रवार की ही तरह करो। पूजा विधि के बाद श्रीफल फोड़ें और कम से कम सात कुमारी या सौभाग्यशाली स्त्रियों को कुमकुम का तिलक करके साहित्य संगम की वैभव लक्ष्मी व्रत की एक एक पुस्तक उपहार में दें और सबको खीर का प्रसाद दें। फिर धन लक्ष्मी स्वरूप वैभव लक्ष्मी स्वरूप maa laxmi की छवि को प्रणाम करें। maa laxmi जी का यह स्वरूप वैभव देने वाला होता है। maa laxmi जी का यह स्वरूप वैभव देने वाला होता है। प्रणाम करके मन ही मन भावुकता से माँ की प्रार्थना करते वक्त कहें कि हे माँ धन लक्ष्मी, हे माँ वैभव लक्ष्मी, मैंने सच्चे हृदय से आपका वैभव लक्ष्मी व्रत पूर्ण किया है, तो हे माँ हमारे जो मनोकामना है उसे आप पूर्ण करें, हमारा कल्याण करें। जिसके संतान न हो उसको संतान देने वाले सौभाग्यशाली स्त्री का अखंड सौभाग्य को बनाए रखें। कुमारी लड़कियों को मनोभावना पति देना आपका यह चमत्कारी वैभव लक्ष्मी व्रत जो करे उसकी सब विपत्ति को दूर करना, सबको सुखी करना। हे माँ, आपकी महिमा अपरंपार है। इस तरह माँ की प्रार्थना करके maa laxmi का धन लक्ष्मी स्वरूप के भाव से वंदना करें। माँ जी से वैभव लक्ष्मी के व्रत की शास्त्रीय विधि को सुन करके शीला भाव विभोर हो उठी। उसे लगा मानो सुख का रास्ता मिल गया है। उसने आंखें बंद करके मन ही मन उसी क्षण संकल्प लिया कि हे माँ वैभव लक्ष्मी, मैं भी माँ जी के कहे के मुताबिक श्रद्धा से शास्त्रीय विधि के अनुसार वैभव लक्ष्मी व्रत 21 शुक्रवार तक करूंगी। व्रत की शास्त्रीय विधि के अनुसार उद्यापन विधि भी करूंगी। शीला ने संकल्प करके आंखें खोली तो सामने कोई नहीं था। वह विस्मित हो गई कि माँ जी कहाँ चली गईं। यह माँ जी कोई और दूसरी नहीं थी, बल्कि साक्षात लक्ष्मी माता थी। शीला लक्ष्मी जी की भक्त थी, इसलिए अपने भक्त को रास्ता दिखाने के लिए माँ लक्ष्मी देवी माँ जी का स्वरूप धारण करके शीला के पास आई थी। दूसरे दिन शुक्रवार था। सवेरे स्नान करके स्वच्छ कपड़े पहन करके शीला मन ही मन श्रद्धा से पूरे भाव से जय माँ लक्ष्मी जय माँ लक्ष्मी मन ही मन रटते रही। सारा दिन किसी की चुगली नहीं की। शाम हुई तब हाथ पांव मुंह धो करके शीला ने पूर्व की ओर मुख करके बैठी। घर में पहले सोने के बहुत से गहने थे, पर पतिदेव के गलत रास्ते पर चढ़ जाने से अब गहने गिरवी रख गए थे। नाक की नथ बच गई थी। नाक की नथ को निकालकर उसे धोकर शीला ने कटोरी में रख दी। सामने पाटे पर रुमाल रख करके मुट्ठी भर चावल का ढेर रख दिया। उस ढेर पर तांबे का कलश पानी भरकर रख दिया। उसके ऊपर कटोरी में नाक का नथ रख दिया। फिर शीला माँ जी से कहती है कि वह शास्त्रीय विधि के अनुसार वंदन, स्तवन, पूजा वगैरह किया और सामने माँ लक्ष्मी का प्रतिमा रखा, साथ में श्री यंत्र भी रखा और उनकी भी पूजा करी। और घर में थोड़ी शक्कर थी, वह प्रसाद स्वरूप वैभव लक्ष्मी के सामने रख दिया। यह प्रसाद पहले पूजा करने के बाद में यह प्रसाद पहले पति को खिलाया। प्रसाद खाते ही पति के स्वभाव में फर्क पड़ गया। उस दिन उसने शीला को मारा नहीं, सताया भी नहीं। शीला को बहुत आनंद हुआ। उसके मन में वैभव लक्ष्मी व्रत के लिए श्रद्धा बढ़ गई।
शीला ने पूर्ण श्रद्धा भक्ति से 21 शुक्रवार तक वैभव लक्ष्मी व्रत किया। 21वें शुक्रवार को माँ जी के कहे मुताबिक उद्यापन विधि करके सात स्त्रियों को वैभव लक्ष्मी व्रत की सात पुस्तकें उपहार में दी। फिर माता जी के धन लक्ष्मी स्वरूप की छवि को वंदन करके भाव से मन ही मन प्रार्थना करके बोली, हे माँ धन लक्ष्मी, मैंने आपका वैभव लक्ष्मी व्रत करने की मन्नत मानी थी, यह व्रत आज पूर्ण किया है। हे माँ, मेरी हर विपत्ति को दूर करो, हम सबका कल्याण करो, जिसे संतान न हो उसे संतान देना, सौभाग्यवती स्त्री का सौभाग्य अखंड रखना, कुंवारी लड़की को मन भावन पति देना, जो आपका यह चमत्कारी वैभव लक्ष्मी व्रत करे उसकी सब विपत्ति को दूर करना, सबको खुशी देना। हे माँ, आपकी महिमा तो अपरंपार है। ऐसा बोलकर लक्ष्मी जी के धन लक्ष्मी स्वरूप की छवि को प्रणाम किया। इस तरह शास्त्रीय विधि पूर्वक शीला ने श्रद्धा से व्रत किया और उसे तुरंत ही फल मिला। उसका पति गलत रास्ते पर चला गया था, वह एक अच्छा आदमी हो गया। कड़ी मेहनत करके व्यवसाय करने लगा। माँ लक्ष्मी जी के वैभव लक्ष्मी व्रत के प्रभाव से उसको ज्यादा मुनाफा होने लगा। उसने तुरंत शीला के गिरवी रखे गहने छुड़ा लिए। घर में धन की बाढ़ सी आ गई। घर में पहले जैसे सुख शांति छा गई। वैभव लक्ष्मी व्रत का प्रभाव देखकर मोहल्ले की दूसरी स्त्रियां भी शास्त्रीय विधि पूर्वक वैभव लक्ष्मी व्रत करने लगी। हे माँ धन लक्ष्मी, आपने जैसे शीला पर प्रसन्न हुई, उसी तरह से आपका व्रत करने वाले सभी भक्तों पर आप प्रसन्न हो, सबको सुख शांति देना। जय माँ धन लक्ष्मी, जय माँ वैभव लक्ष्मी। जो भी आपके पास में भोग के वस्तु हो, धूप दीप नैवेद्य सब दिखाएं कि प्रतिमा का पूजा करें, उसके बाद में आरती करें, कि स्तुति करें और स्तुति करने के बाद में अपने बड़े भाव से प्रार्थना करें। सारे परिवार मिलकर के आरती करें और फल फूल भोग सारे परिवार को बांटें। मेरा ये वीडियो कैसा लगा, शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश जरूर लिख दें। धन्यवाद।